आज की हमारी टॉपिक है cbc. cbc जो कि complete blood count, और हम cbc को देखकर किन किन रोगों का पता लगा सकते हैं ये हम आपको बताने जा रहे हैं। Hello friends, I am Rajan Bhardwaj. Today topic is CBC. और cbc में कौन कौन से पैरामीटर्स आते हैं उन पैरामीटर्स को हम जानेंगे और उनके बारे में बताएंगे पूरा डिटेल से, जिसमें hemoglobin की नॉर्मल रेंज क्या है और hemoglobin की कमी से क्या दिक्कत होगी, टीएलसी, टीएलसी की नॉर्मल रेंज क्या है और टीएलसी की कमी से क्या दिक्कत होगी, और डीएलसी, डीएलसी का नॉर्मल रेंज क्या है और डीएलसी की कमी से या ज़्यादा होने से क्या दिक्कत होगी।
है डीएलसी।
है आरबीसी है, प्लेटलेट है, पीसीबी है, mcv, mch, एमसीएससी और भी पैरामीटर्स आते हैं, पर इतना पैरामीटर्स मेन है तो हम इतना ही आपको बता देंगे क्योंकि ज़्यादातर cbc report में इतना ही देखा जाता है। तो सबसे पहले आता है हमारा hemoglobin. Hemoglobin जो कि नॉर्मल रेंज होता है तेरह दशमलव आठ से सत्रह दशमलव दो, ये मेल में होता है, और फीमेल में बारह दशमलव एक से पंद्रह दशमलव एक होता है। ये नॉर्मल रेंज हो गई इसकी। ग्राम प्रति डीएल होता है, मतलब ग्राम प्रति डेसी लीटर। लोग अक्सर बोलते हैं कि इतना ग्राम इनके बॉडी में खून है, तो ही इसी को बोलते हैं hemoglobin को ही। तो hemoglobin जो है हीम और ग्लोबुलिन दो चीज़ से मिलके बनता है। Hemoglobin, हीम आयरन रहता है और ग्लोबुलिन प्रोटीन रहता है। तो hemoglobin हमारे बॉडी में ऑक्सीजन ले जाने का काम करता है लंग्स और टिश्यू तक, और hemoglobin हमारे आरबीसी के अंदर पाया जाता है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं आरबीसी और hemoglobin एक दूसरे से रिलेटेड हैं और अलग-अलग लेबोरेटरी में अलग-अलग जैसे मशीन है, सबकी वैल्यू थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहती है और बच्चों में भी इनका वैल्यू अलग रहता है। और इसकी अगर हमारे अंदर कमी हो जाती है तो हम बोल सकते हैं एनीमिया है। एनीमिया में ही हमा-, हमारा क्या होता है कि hemoglobin कम हो जाता है। और उसके बाद अगर हमारा hemoglobin कम हो जाता है तो हमें दिक्कतें होती है कि हमारा ऑक्सीकरण सही से नहीं हो पाता है। ऑक्सीकरण सही से मतलब आप इसको पहले समझिए, इसके पीछे ऑक्सीकरण से रिलेटेड हमारा क्या है hemoglobin, मतलब कि जो हमारा hemoglobin होता है हमारे लंग्स और टिश्यू में ऑक्सीजन ले जाने का काम करता है और वहाँ से सी ओ टू को फेफड़ों तक लाता है। और जब हमारे अंदर hemoglobin ही कम रहेगा तो ऑक्सीजन का सही से ऑक्सीकरण नहीं हमारे बॉडी के अंदर रहेगा, तो हमें बहुत सुस्ती, बहुत सुस्त थकान महसूस होगा, ये दिक्कत है। और मान लीजिए अगर हमारे अंदर बहुत ज़्यादा hemoglobin हो गया तो ज़्यादा hemoglobin कई तरह से हो सकता है, जैसे डिहाइड्रेशन। अगर डिहाइड्रेशन का मतलब क्या है? डिहाइड्रेशन ये है कि जैसे हम लोग पानी बहुत कम पीते हैं, अगर हम बहुत कम पानी पिएंगे तो हमारे ब्लड के अंदर सिक्सटी परसेंट प्लाज्मा और फोर्टी परसेंट कार्पेल्स होता है। तो प्लाज्मा वाला लिक्विड पार्ट होता है और कार्पेल्स वाला ठोस पार्ट होता है, और ठोस पार्ट में ही हमारा hemoglobin, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी सब रहता है। तो जब हमारे अंदर लिक्विड कम रहेगा तो जाहिर सी बात है कि हमारे अंदर इसका वैल्यू ज़्यादा बताएगा hemoglobin, तो इसलिए डिहाइड्रेशन की तरफ इशारा करता है। और अगर हमारा hemoglobin ज़्यादा है तो हमें ब्रेन स्ट्रोक होने का डर रहता है। उसके बाद हमारे अंदर हमारे ऐसे गाल वाल ये सब रेडनेस हो जाते हैं। उसके बाद दिक्कत ये रहता है hemoglobin ज़्यादा होने से कि शरीर में चुनचुनाहट भी बनी रहती है, चुनचुनाहट नहीं खजुली बन खुजली बनी रहती है। और hemoglobin अगर हमारा कम रहता है तो झुनझुनाहट बनी रहती है और स्वेलिंग भी हल्का फुल्का रहता है बॉडी। तो हम अगली टॉपिक बात करते हैं टीएलसी, जो कि टोटल ल्यूकोसाइट कह सकते हैं हम, या अदर नाम डब्ल्यूबीसी के नाम से जाना जाता है, जिसको वाइट ब्लड सेल कहते हैं। और इसकी नॉर्मल रेंज होती है चार हज़ार से दस हज़ार पर माइक्रोलीटर। ये हमारे शरीर के अंदर रोगों से लड़ने का काम करते हैं और ये हमारा तब लो हो जाते हैं जब कोई भी बैक्टीरियल या वायरल डिजीज़ हमारे बॉडी के अंदर आक्रमण करते हैं या प्रवेश करते हैं, तो क्या होता है कि उनसे लड़ने का काम करता है। जब वो इन पे प्रभावी होने लगते हैं तब उस समय अप, जब ये खुद डेड होने लगते हैं, उनको नहीं मारने में सक्षम हो जाता है, सक्षम नहीं रहता है, तब ये घटने लगता है। जैसे कि हमें डेंगू हो गया तो डेंगू जब हो जाता है तो उस समय असमर्थ होने लगता है, हमारा डब्ल्यूबीसी घटने लगता है और तेज़ी से भी घटता है, ऐसा नहीं कि धीरे धीरे घटता है, तेज़ी से घटता है। और मलेरिया डिजीज़ हो गया तो उस समय भी हमारा डब्ल्यूबीसी घटता है, पर धीरे धीरे घटता है। स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स, ये सब में भी हमारा डब्ल्यूबीसी घटता है। और जब हमारे बॉडी के अंदर कोई भी बैक्टीरिया वायरल डिजीज़ एंट्री करते हैं उस समय अपना टीएलसी हमारा बढ़ भी जाता है। तो अगर हमारा टीएलसी बढ़ता है तो उस समय समझिए कि ज़रूर हमारे बॉडी के अंदर कोई भी एलर्जी का प्रॉब्लम या ऐसे ज़रूर बैक्टीरिया वायरल डिजीज़ अंदर हो रहे हैं कि जो कि हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचाएंगे, तो उस समय टीएलसी हमारा बढ़ जाता है। और अगर हमारा टीएलसी पचास हज़ार पचपन हज़ार के एबव जाने लगता तो ये समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं हमारे बॉडी के अंदर कैंसर की तरफ इशारा कर रहा है, ब्लड कैंसर हो सकता है। तो हम बात करते हैं अगली टॉपिक डीएलसी, जिसको हम differential ल्यूकोसाइट काउंट बोलते हैं। डब्ल्यूबीसी के टाइप्स को ही हम डीएलसी बोलते हैं। और डब्ल्यूबीसी के टाइप्स कौन कौन से हैं हम ये जानते हैं। लिम्फोसाइट्स है, मोनोसाइट है, न्यूट्रोफिल है, इस्नोफिल है, बेसोफिल है। लिम्फोसाइट हमारा होता है बीस से चालीस परसेंट, मोनोसाइट होता है दो से दस परसेंट, न्यूट्रोफिल होता है चालीस से अस्सी परसेंट, इस्नोफिल होता है एक एक से छः परसेंट। और बेसोफिल होता है जीरो पॉइंट टू जीरो से टू टू से कम ही होता है, मतलब टू से कम जीरो पॉइंट टू जीरो से अधिक। तो देखिए लिम्फोसाइट क्या होता है कि जब भी हमारे शरीर में बैक्टीरिया वायरल डिजीज आते हैं तो उस समय लिम्फोसाइट तुरंत उनसे लड़ने का काम करता है, उनको डेड करने का काम करता है और उस समय अपनी इनकी संख्या बढ़ जाती है। और मोनोसाइट क्या होता है कि जब हमारे बॉडी के अंदर एक हफ्ते के अधिक का इन्फेक्शन रहता है, बैक्टीरिया वायरल डिजीज कोई भी एक हफ्ते से अधिक के डिजीज वायरल इन्फेक्शन रहे तो उस समय हमारा मोनोसाइट बढ़ा रहता है। और न्यूट्रोफिल्स क्या होता है कि जब हमारे बॉडी के अंदर कोई जल्द ही इन्फेक्शन या डा कोई बैक्टीरिया वायरल इन्फेक्शन हुआ उस समय हमारा न्यूट्रोफिल बढ़ जाता है। और बात करें इस्नोफिल, तो इस्नोफिल क्या होता है कि जब भी हमें कोई एलर्जिकल प्रॉब्लम होता है उस समय या सर्टेन कोई इन्फेक्शन हो तो उस समय हमारा इस्नोफिल बढ़ जाता है। और बेसोफिल का भी उतना रोल रहता है इन सब की तरह। और बात करते हैं अगला टॉपिक तो आरबीसी है। आरबीसी को हम रेड ब्लड सेल के नाम से जानते हैं। और RBC, haemoglobin, MCV, PCV, MCH, MCHC कहीं ना कहीं एक ही एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और अगर आरबीसी के अंदर हम बता दिए थे आपको पहले ही कि hemoglobin होता है, आरबीसी के अंदर hemoglobin होता है और hemoglobin जब आरबीसी के अंदर होता है तो hemoglobin कम रहेगा तो आरबीसी हम समझ सकते हैं कम ज़रूर रहेगा, और आरबीसी कम है तो hemoglobin भी हमारे अंदर कम रहेगा। तो आरबीसी की जो नॉर्मल रेंज होती है चार दशमलव पाँच जीरो से पाँच दशमलव पाँच जीरो मिलियन प्रति माइक्रोलीटर होती है। और उसके बाद हमारा आरबीसी भी घट रहा है तो समझ सकते हैं कि एनीमिया की शिकायत है। और बात करते हैं प्लेटलेट। ये प्लेटलेट क्या होता है, प्लेटलेट की नॉर्मल रेंज पहले समझ लेते हैं। प्लेटलेट जो कि हमारे बॉडी में एक वैक्स में डेढ़ लाख से चार लाख दस हज़ार तक होता है और बच्चों में इनकी संख्या अधिक होती है। और प्लेटलेट हमारे बॉडी के अंदर रक्त का थक्का जमाने का काम करता है। जब हमें कहीं चोट वोट लग जाती है तो जो प्लेटलेट ही होता है यही हमारे अंदर रक्त का थक्का जमाने का काम करता है। अगर प्लेटलेट हमारे अंदर बहुत ही कम हो जाता है हमारे बॉडी से ब्लीडिंग, नाक से, मुंह से, हर जगह से ब्लीडिंग की ब्लीडिंग होने लगेगी ब्लड का। तो ये प्लेटलेट का बहुत महत्व रहता है हमारे बॉडी में। और प्लेटलेट हमारा तब घटता है जब कि हमारे बॉडी के अंदर कोई भी ऐसे बैक्टीरियल या वायरल डिजी डिजीज होने लगे तो उस समय क्या होता है प्लेटलेट, जैसे डेंगू हो गया, डेंगू में क्या होता है कि हमारा प्लेटलेट घटता है, वो भी तेज़ी से घटता है। मलेरिया हो गया, मलेरिया में भी हमारा प्लेटलेट घटता है, धीरे धीरे घटता है। स्मॉल पॉक्स उसके बाद चिकन पॉक्स, इस सब में भी प्लेटलेट घटता है, पर धीरे धीरे घटता है। डेंगू में तेज़ी से हमारा प्लेटलेट घटता है। और कोई वायरल फीवर हो, वायरल फीवर अगर हमारा बॉडी के अंदर तीन दिन से अब फीवर बना बन रहा है तो समझिए कि प्लेटलेट उस समय हमारा घट रहा है। एक दो दिन तो बहुत नॉर्मल घटेगा, बाकी अगर तीन दिन से अब रह रहा है फीवर तो समझिए प्लेटलेट तो तेज फिर घटने लगता है, तब दिक्कत होगी। उसके बाद हम बात करते हैं पीसीबी। मेल में फोर्टी से फिफ्टी परसेंट होता है और फीमेल में थर्टी सिक्स से फोर्टी सिक्स परसेंट होता है। और अगर हमारे ये पीसीबी बढ़ा आ रहा है तो समझिए आरबीसी भी बढ़ा रहेगा। आरबीसी ये पीसीबी मान लीजिए हमारे अंदर बढ़ा है तो आरबीसी भी बढ़ा रहेगा, आरबीसी बढ़ा है तो hemoglobin भी बढ़ा रहेगा। हम्म, तो लोग देख के बड़ा खुश हो जाते हैं कि अरे मेरा hemoglobin बढ़ा है। तो हमें hemoglobin देखना, ये भी देखना है कि पीसीबी से मैच कराना है। अगर हमारी पीसीबी नॉर्मल है उस समय हमारा hemoglobin बढ़ा तब तो ठीक है, अगर हमारी पीसीबी भी बड़ी है, hemoglobin भी बढ़ा है, आरबीसी भी बढ़ा, तो ये देखना होगा क्योंकि डिहाइड्रे जिसे हमें लूज मोशन होने लगा या वोमिटिंग होने लगी, बहुत ज़्यादा उल्टी होने लगी या लूज मोशन होने लगा, तो उस समय क्या होता है कि हमारे जो लिक्विड पार्ट होते, ब्लड के लिक्विड पार्ट होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। तो वाटर जब हमारे शरीर से बाहर निकल जाएगा तो डिहाइड्रेशन हो जाएगा, डिहाइड्रेशन जब हो जाएगा तो आरबीसी की संख्या बढ़ी ही बताने लगेगी, तो पीसीबी भी बढ़ा आएगा हमारा, तो पीसीबी बढ़ा आ रहा है और hemoglobin बढ़ा आ रहा है, तो समझिए कि हमारी जो hemoglobin की मात्रा है एक्यूरेट नहीं है, सही नहीं है, क्योंकि डिहाइड्रेशन के वजह से ऐसा बता रहा है। और हमारा अगर <clears throat> ये नॉर्मल है, ज़्यादा है तो, तो ठीक है, या हमारा hemoglobin कम है बहुत ज़्यादा और पीसीबी अधिक, मतलब पीसीबी और hemoglobin के ही तुलना से हम सही लगा सकते हैं कि हमारी मशीन सही बता रही है। तो हम बात करते हैं एमसीबी। एमसीबी क्या है, आरबीसी के वॉल्यूम के बताता है और इसी के आधार पे हम ये पता लगा पाते हैं कि आरबीसी के वॉल्यूम को जब बताएगा तो हम पता लगा लेंगे कि कौन सा इनके एनीमिया कई प्रकार के होते हैं, तो कौन सा एनीमिया इनको है। एमसीबी और आरबीसी को ही देख के बताते हैं। तो एमसीबी आरबीसी के वॉल्यूम को बताएगा और hemoglobin देख के हम ये बता कर लेंगे पता है कि इनको कौन सा एनीमिया है। और एमसीएच क्या होता है, ये बताता है कि आरबीसी के अंदर कितने हीमो, एक आरबीसी के अंदर कितने hemoglobin हैं। हम्म, तो आपका एमसीएच हो गया। और एमसीएचसी हमारे आरबीसी में hemoglobin के औसत मात्रा को भी बताता है। तो आप लोगों ने समझ लिया, इसकी नॉर्मल रेंज भी देख ली आप लोग बढ़िया से, इसके बारे में हमने बता भी दिया। बाकी हमने अपने पीछे वीडियो में, पिछले वीडियो में hemoglobin का भी वीडियो बनाया है, डब्ल्यूबीसी का भी वीडियो बनाया है और अगला टॉपिक आरबीसी का रहेगा। हम cbc को सोचे एक बार एक बार बता दे बढ़िया से, इसलिए हमने बता दिया। तो वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं अच्छा लगा तभी बताइएगा कि उसके बाद हम अगले वीडियो में और भी सुधार करेंगे। धन्यवाद।